नमस्कार दोस्तों मैं आपका चीर परचित दोस्त हाजिर हूँ आपकी अपने चैनल ग्यानवी सेश में दोस्तों आज की जानकारे बेहत और बेहत खासे जबर्जस्त है दोस्तों प्रकृति का खजाना अनमोल और असिमित है इसमें अनेक ऐसी वनस्पतिया पाई चाहती है जो चमतकारे के गुणों से परी होती है तो दोस्तों ऐसे है एक आयरवेद की चमतकरे जड़ी बुटी जो हमारी आसपास में ही पाई जाती है कि जिसका नाम है कटेरी ये लगबग सारे भारत वर्ष में पाया जाता है कटेरी का छत्ता जमिन पर फैलता है और इस पर एक स ये नदे के किनारों पर सड़क के आसपास और खाली पड़ी चमिन में आसाने से मिल जाता है इस पर सुपारे के समान गोल आकार वाले हरे रंग के पल लगते है ये जब पक जाते है तब पीले रंग के हो जाते है इसे तोड़ने पर इसमें से अन्यक छोटे छोटे बीच निकलते हैं दोस्तों ये पहचान निचिये ये कटेरी का पहता है इसकी तीन प्रजाती पहई जाती है एक बैंगने रंग के पुस्पवाली जो आप देख रहे हैं और दूसरी जो सफेद फूल वाली होती है इसे आयरवेद सास्त्रों ने लक्समना भी कहा है ये कहीं कहीं प जाना जाता है तो दोस्तों आएए अब जानते हैं कटेरी के अवसदिये गुण और पायदे के बारे में विश्टार से दोस्तों ये दमा और खासी की एक अदभूत और चमतकारिक बुटी है इसके लिए कटेरी के ताजे और कोमल पत्तों को लाकर पाने से अच्छी तरह स साब करें फिर इसे किसी पात्र में अच्छी तरह से कुट कर कपड़े से चानकर इसका रस निकाले अब रोजा ना खाली पेट जी रस 15-20 ग्राम की मात्रा में सेवन करें जब ये ताजे न मिल पाए तो इसकी जड़ों को इकठा कर लिचे और इसे पाने से अच्छी तरह स अब इसे अच्छी तरह से खोल कर खाले पेट पीचाए दिन में दो से तीन बार ये प्रयोग करें कुछी दिनों में खासी नश्ट हो जाएगी दोस्तों अगर गले के आसपास किसी भी कारण सुजन आ गई हो तो कटिरे के फलो को लेकर इसका लेप बनाए फिर इसे प्रभा कटिरी के फलो को सुखा कर लेना है इसके सुखे फलो के चुर्ण के बराबर मात्रा में मुनका और पिपली को मिलाए अब इन तीनों को अच्छी तरह से मिलाकर इसमें से 5-6-10 ग्राम की मात्रा में रोचाना गाय के सुद्ध घी एक चमच और सहद दो चमच के साथ मिलाकर प्रयोग करें प्रति दिन सुबह उठकर इसका प्रयोग करते रहने से टीबी खत्म हो जाता है दोस्तों अगर दातों में किड़ी लग गए हो तो इसको दूर करने के लिए भी कटिरी का सालों से उप्योग किया जाता है इसके लिए कटिरी के फलो को सुखा कर इसमें से ब हो जाते हैं दोस्तों जिन लोगों की बाल जड़ गए हो और गंजापन की सिकार बन गए हो एसे लोगों को भी कटेरी बहुत काम की चीज है इसके लिए आपको कटेरी के ताजे पत्तों का रस निकालना है इसके साथ थोड़ा सहद मिलाकर रोजाना गंजे सिर पर मालिस करनी दोस्तों ये प्रयोग प्रति दिन और 15 दिनों तक लगादार करने से सिर की गंज दिरे दिरे दूर होती है और नए बाल आने लगते हैं अगर किसी को बार बार उल्टी हो रहे हो तो ऐसे में अगर आजपास में कटेरी मिल जाती है तो इसके मूल का 10-20 ग्राम की मात्रा मे रस निकाले अब इस रस में दो चमच की मात्रा में सहत मिला कर पिला दे आप देखेंगे कि कुछी समय में उल्टी आना बंध हो जाती है दोस्तों कटेरी दाद खाज और खुजली जैसे तोचा रोगों में भी अधिक फायदेमंद होती है दोस्तों इसके लिए कटेरी के फलो का ताचारस निकाले और इसकी बराबर मात्रा में सरसो का तेल ले अब इन दोनों को अच्छी तरह से मिला कर एक लेप बनाए और इसे दाद पर लगाए दोस्तों ये काम आपको लगातार एक सब्ता तक करना है इस विदी से पुराने से पुराना दाद खत्म होता है क दुबारा कभी नहीं होते तो दोस्तों ये थी आज की महत्व पूर्ण चानकारे वीडियो पसंद आने पर लाइक करे शेर करे और चैनल को सब्सक्राब जरूर करे मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकारे के साथ